आज हम लोग देखेंगे कि अपनी WordPress website को 2021 में speed up कैसे करना है। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और सर्विसेज के रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। आज हम लोग देखेंगे कि Litespeed cache प्लगइन को कैसे यूज़ करना है, कैसे उसका यूज़ करके कैसे उसे ट्यून करना है, कैसे अपनी WordPress website की स्पीड हमें बढ़ा देनी है। क्योंकि एक जो सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है मेरे पास कि WordPress तो ले ली, होस्टिंग तो ले ली, लेकिन अपनी WordPress website की स्पीड को कैसे बढ़ाएं। तो सबसे पहले तो कुछ स्पीड बढ़ाने के कुछ फैक्टर्स होते हैं, बेसिक फैक्टर्स होते हैं, वो मैं आपके क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहला फैक्टर लाइट वेट थीम होनी चाहिए। एस्ट्रा, जनरेट प्रेस, या फिर अगर आपको फ्री में चाहिए तो केडेंस या फिर ब्लॉक्सी, आप इसका यूज़ कर सकते हो। लाइट वेट है, अच्छी है। सेकंड जो फैक्टर रहता है वो रहता है सीडीएन का यूज़ करना। CDN means content delivery network, मतलब आपने अपनी जो फाइल्स है वो अलग-अलग देशों के अलग-अलग server पे रख दी है। आप लोग फ्री में भी इसका यूज़ कर सकते हो क्लाउडफ्लेयर के थ्रू। क्लाउडफ्लेयर को कैसे यूज़ करना है उसका ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। तीसरा फैक्टर रहता है लिमिटेड प्लगइन्स का यूज़ करना। खूब सारे प्लगइन्स नहीं डाल देना है अपनी WordPress website में, खूब सारा उसको ओवरलोड नहीं कर देना है। वो करोगे तो आपकी website ब्लोटेड हो जाएगी और फिर आपको स्पीड भी कम मिलेगी। चौथा फैक्टर होता है एक अच्छे कैशे प्लगइन का यूज़ करना। अगर आप लोग Litespeed server का यूज़ कर रहे हो तो Litespeed cache प्लगइन का यूज़ कर सकते हो, वो फ्री में आता है। अगला फैक्टर होता है पायरेटेड थीम्स और प्लगइन्स को नहीं यूज़ करना। वो यूज़ करोगे वायरस आएगा, मैलवेयर आएगा, website की स्पीड स्लो हो जाएगी, उसे आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। या तो पेड यूज़ करो या फिर फ्री यूज़ करो, बीच का कोई ऑप्शन नहीं रहता है यहाँ पर। उसके बाद आता है एक अच्छी hosting service का यूज़ करना, and that's where our today's video sponsors come into play, Hostinger. Hostinger एक affordable hosting service है जो कि बिगनर्स के लिए काफ़ी अच्छी है, इजी टू यूज़ है, इसका अप टाइम भी अच्छा है, बैकअप की फंक्शनैलिटी अच्छी है, Litespeed servers मिल जाते हैं, सिंगापुर में इसका डेटा सेंटर भी है, तो इंडियन यूजर्स के लिए भी अच्छी है ये। और अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से जाके परचेस करोगे और कूपन कोड एंटर करोगे KRIPESH, तो आपको एक्स्ट्रा discount भी मिल जाएगा। प्लस मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी फ्री एंट्री मिलेगी अगर आप लोग मेरा लिंक यूज़ करोगे तो, जहाँ पे मैंने आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी है Hostinger के बारे में, कैसे यूज़ करना है, कैसे CDN, cache, email, सब कुछ मैंने अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम में बताया है। और अगर आपको ये होस्टिंग पसंद नहीं आती है तो फिर थर्टी डेज़ के अंदर आप लोग रिफंड भी क्लेम कर सकते हो। अच्छी बात यह है इस वीडियो की कि यहाँ पर मैं किसी प्रीमियम होस्टिंग का यूज़ करके नहीं बताऊँगा आपको, हम लोग यहाँ पे Hostinger का ही यूज़ करेंगे जो कि एक बजट फ्रेंडली होस्टिंग है। तो बजट में Hostinger का यूज़ करेंगे, वो Litespeed server के साथ में आता है और यहाँ पर Litespeed cache प्लगइन भी हमको मिल जाता है। सो ये रहा मेरा Hostinger का डैशबोर्ड। यहाँ पर हमने, हम लोग जो website पे जाएंगे, ये है एक K P test host dot com, ठीक है। यहाँ पर मैंने दो वेबसाइट्स को सेटअप किया है, यहाँ पर speed dot K P test host, speed two dot K P test host dot com. तो इन दोनों के यहाँ पर मेरे पास दो पेजेस हैं, एक ये वाला है और एक ये वाला है, दोनों के सेम ही पेजेस हैं। अब देखो कैशे प्लगइन ना बाय डिफ़ॉल्ट इंस्टॉल्ड आता है, तो कैशे प्लगइन इंस्टॉल करना कोई बड़ी बात नहीं है, वो सभी कर सकते हैं। तो ये नहीं बताऊंगा कि कैशे प्लगइन इंस्टॉल करो स्पीड बढ़ जाएगी, वो सभी को पता है कि कैशे प्लगइन यूज़ करना चाहिए, इंस्टॉल कर लो स्पीड आपकी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर हमारे पास Litespeed का प्लगइन इंस्टॉल्ड है। मैं एक काम करता हूँ, मैं पहली वाली वेबसाइट में यहाँ पे एडिट पे चले जाता हूँ, यहाँ पे हमारा डैशबोर्ड खुल जाएगा और इसके बाद ये एक पेज है, ये सेम पेज है और ये भी सेम पेज है। अब मैंने इन दोनों पेजेस पे स्पीड टेस्ट करके देखे, ये पहली वाली वेबसाइट है, यहाँ पर अभी मैंने कैशे प्लगइन को ट्यून नहीं किया है तो इसका स्पीड रिजल्ट मुझे मिला 67, जो कि अच्छा है। कैशे प्लगइन है, थीम भी लाइट वेट है, 67 is not that bad. लेकिन अगर मुझे इसको और ट्यून करना है और अच्छा करना है तो फिर मुझे यहाँ पे मिला 94 दूसरी वेबसाइट का, ये जो था जब मैंने इसको ट्यून कर दिया तो 94 मुझे यहाँ पर मिला, और डेस्कटॉप के लिए 87 इधर और डेस्कटॉप के लिए इधर 96। अच्छा, बहुत सारे लोग यहाँ पे ये भी गलती कर देते हैं कि वो अपने होम पेज की स्पीड को ही देखते रह जाते हैं। आपको अपनी ब्लॉग पोस्ट की स्पीड भी देखनी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर ही तो सबसे ज़्यादा विजिट्स आएंगे, तो वहाँ की स्पीड पे भी आपको थोड़ी प्रायोरिटी देनी चाहिए। अब इसको ट्यून कैसे करना है, हम लोग सीधे उस पर चलते हैं। तो litespeed cache plugin आपको इंस्टॉल मिलेगा आपके Litespeed server के ऊपर। अगर आपकी वेबसाइट पे Litespeed server है, जैसे कि Hostinger प्रोवाइड करता है, ए टू होस्टिंग में भी Litespeed servers आते हैं, तो अगर Litespeed server है तो आप लोग यहाँ पे litespeed cache plugin का यूज़ करोगे। तो ये आ गई मेरी वेबसाइट। अब इसको ट्यून कैसे करना है, अब ये जो भी दिख रहा है ये काम का नहीं है हमारे। यहाँ पर मैंने क्विक डॉट क्लाउड को कनेक्ट किया था, आपको ये सब नहीं दिखेगा, लेकिन वो अभी फ़िलहाल हमारे काम का भी नहीं है। फिर आपको आना है यहाँ पे जनरल पे, यहाँ पर आएगी एक रिक्वेस्ट डोमेन की करके, आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट कर देनी है एंड यहाँ पर वो आपको फिर मिल जाएगी डोमेन की, यहाँ पर अप्रूवल हो जाएगी। कुछ सेकंड बाद यहाँ पर आपके पास डोमेन की आ जाएगी, वो आपको चाहिए रहेगी यहाँ पर। और server आईपी में यहाँ पर हम लोग डालेंगे चेक माई पब्लिक आईपी, ये आ गई हमारे पास server आईपी, हम लोग यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे सबमिट सेव चेंजेस कर देंगे, ओके। चलो यहाँ पे मेरी डोमेन की आ गई है, ठीक है, your domain key has been approved, that's good. इसके बाद हमें यहाँ पे कैशे पे आ जाना है। कैशे पे इधर हमें कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। मोबाइल कैशे अगर आप लोग एक सेपरेट AMP website use करते हो तो इसको ऑन कर देना। फिर यहाँ टीटीएल पे आएंगे, टीटीएल मीन्स कितने टाइम बाद आपका कैशे एक्सपायर होगा, इसमें भी कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। पर्ज में भी ठीक है, यहाँ पर भी चेंजेस नहीं चाहिए। एक्सक्लूड में एट प्रेजेंट ज़रूरत नहीं है। ESI में भी रिक्वायरमेंट नहीं है। ऑब्जेक्ट में ऑब्जेक्ट कैश ऑन करोगे तो अच्छी बात है, लेकिन Hostinger में फ़िलहाल रेडिस और मेम कैश का सपोर्ट नहीं है। अगर आप लोग कोई और होस्टिंग कंपनी यूज़ करो जहाँ पे मेम कैश या रेडिस का ऑप्शन हो तो आप लोग इसको ऑन कर सकते हो। फिर आएंगे ब्राउज़र में, ब्राउज़र कैश ऑन करो, ये एक अच्छी चीज़ है, इसको सेव कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे एडवांस पे जाएंगे, फिर यहाँ पर कुछ रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। अब आएंगे हम लोग यहाँ पे CDN के ऊपर। CDN में मैं यही बोलूँगा कि आप लोग क्लाउडफ्लेयर का यूज़ करो, क्लाउडफ्लेयर पे चले जाना। उसके बाद यहाँ पे इसको ऑन कर देना और ईमेल, ग्लोबल आईपी और डोमेन नेम डाल देना। अभी हम लोग नहीं डालेंगे, उसके बिना ही हमें यहाँ पे अच्छे रिजल्ट्स मिल जाएंगे। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे मैं क्लाउडफ्लेयर का यूज़ नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे इमेज ऑप्टिमाइजेशन पे आ जाना है। इमेज ऑप्टिमाइज मैंने यहाँ पर पहले से ही हो गई है, लेकिन मैं आपको फिर भी इसका प्रोसेस बता देता हूँ। पहले हम लोग जाएंगे इमेज ऑप्टिमाइजेशन सेटिंग्स में, आपको क्या क्या कर देना है। ऑटो रिक्वेस्ट क्रॉन आपको ऑन कर देना है। अगर आपका सीपीयू यूजेज हाई जाता है, अगर आपकी बहुत सारी इमेजेस हैं, एकदम से आपका सीपीयू यूजेज हाई जा रहा है इसको ऑन करने के बाद, तो इसको ऑफ कर लीजिएगा। नहीं जा रहा है तो इसको ऑन ही रहने दीजिएगा। अगर बहुत सारी इमेजेस है तो ही इसको ऑफ करिएगा। ऑटो पुल क्रॉन ठीक है, ऑप्टिमाइज इमेजेस ठीक है, रिमूव ऑफ लॉस दी ठीक है, ऑफ ठीक है। उसके बाद प्रिजर्व, इसको भी ऑफ कर दीजिएगा। वेब पी वर्जन इंपॉर्टेंट है, इसको ऑन कर दीजिएगा। इसको भी हम लोग रिप्लेस कर देंगे, वेब पी वाली इमेजेस यहाँ पर हमारी जनरेट हो जाएगी। और इसको ज़रूरत नहीं है, इमेज क्वालिटी 82 ठीक है। सिर्फ यही चीज़, ये दो चीज़ ऑन करने से आपको इमेज लोडिंग में काफ़ी यहाँ पे फ़र्क दिखेगा, आपकी इमेजेस वेब पी में चली जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको गैदर इमेज डेटा में क्लिक कर देना है एंड देन इसके बाद आपको इसको 15-20 मिनट के लिए छोड़ देना है। गैदर इमेज डेटा में क्लिक कर देना, 15-20 हाफ एन आवर के लिए छोड़ देना। उसके बाद ये सारी इमेजेस को ऑप्टिमाइज कर देगा। उसके बाद हमें आना है यहाँ पे पेज ऑप्टिमाइजेशन पे, C S S minify yes, combine yes, inline ठीक है, इसकी अभी रिक्वायरमेंट नहीं है। लोड सी एस एस एसिंक्रोनसली हम लोग इसको ऑन कर देंगे, इसको भी ऑन कर देंगे, इसको भी ऑन कर देंगे, ठीक है, ये सब ठीक है। एक्सटर्नल एट प्रेजेंट इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है हमें। जे एस सेटिंग्स में जाएंगे, जे एस मिनीफाई कर दीजिएगा, कंबाइन येस कर दीजिएगा, combine external and internal at present नहीं है, जे एस डिफर्ड इसको ऑन कर देंगे हम लोग एंड देन सेव चेंजेस। अब मैं इसको सबको एक्सप्लेन नहीं करूँगा, एक्सप्लेन करूँगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं आपको यहाँ पे क्विकली सिर्फ सेटिंग्स ही बता रहा हूँ, नहीं तो मैं आधे घंटे तक इसको एक्सप्लेन ही करता रह जाऊँगा। तो H T M L minify इसको ऑन कर दीजिएगा, ये अच्छी चीज़ होती है। और load Google fonts asynchronously, I recommend कि आप लोग गूगल फॉन्ट्स को हटा देंगे तो ज़्यादा अच्छा है, वो स्पीड वैसे भी स्लो करते हैं, तो मैं प्रेफर करता हूँ गूगल फॉन्ट्स को हटाना। फिर वर्डप्रेस इमोजी को भी मैं हटा देता हूँ, ब्राउज़र इमोजी तो रहती है। और इसमें हमें क्वेरी डी एन एस और कुछ की ज़रूरत नहीं है। सेव चेंजेस। मीडिया सेटिंग्स में आते हैं, लेजी लोड इमेजेस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑन कर लीजिएगा। रिस्पॉन्सिव प्लेस होल्डर, जी हाँ, इसको भी ऑन कर दीजिएगा। और क्विलिप क्लाउड जनरेटर इसको ऑफ रहने दीजिएगा अगर आपने क्विक डॉट क्लाउड से कनेक्ट नहीं किया है तो। अब ये बीटा में है इसलिए मैं इसको रिकमेंड भी नहीं कर रहा हूँ। एंड हम लोग नीचे है लेजी लोड आई फ्रेम्स, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप आई फ्रेम्स यूज़ कर रहे हो, यूट्यूब यूज़ कर रहे हो, इसको ऑन करना ही है आपको। फिर इमेजेस लाइब्रेरी ऑफ। फिर मीडिया एक्सक्लूड्स, अगर आपको कुछ यहाँ पे एक्सक्लूड करना है तो हम लोग वो यहाँ पे डाल देंगे। जैसे मुझे मेरा लोगो नहीं चाहिए कि वो लेज़ी लोड हो, तो फिर मैं यहाँ पर उसको लोगो का यूआरएल डाल दूंगा, फिलहाल के लिए तो ज़रूरत नहीं है। फिर ग्रेविटार कैश है, अगर आप लोग कमेंट्स वगैरह आपके ब्लॉग पे आते हैं तो आप लोग इसको ऑन कर सकते हो। फिलहाल हमारे ब्लॉग पे कमेंट नहीं है तो हम लोग इसको ऑफ रखेंगे। और फिर ट्यूनिंग, ट्यूनिंग ये डेवलपर करता है यूजुअली, डेवलपर को रिक्वायरमेंट रहती है। जे क्वेरी मैं इसको हटाना पसंद करता हूँ यहाँ से एक्सक्लूड में से और यहाँ से भी, हालांकि इसके वजह से आपकी website ब्रेकडाउन हो सकती है। तो ये जितने भी मैंने चेंजेस बताए ना आपको पेज ऑप्टिमाइजेशन में, एक बार अपनी website को कॉन्स्टेंटली रिफ्रेश करते हुए देखते रहना। तो फिलहाल के लिए मैं इसको हटा दूंगा।
एंड मेरी website ब्रेकडाउन नहीं होगी, मुझे पता है क्योंकि, तो अगर आपकी website ब्रेकडाउन हो रही है तो इसको वापस डाल दीजिएगा। इसके बाद डेटाबेस में आएंगे। डेटाबेस में यहाँ पे ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आपके बहुत ज़्यादा पोस्ट रिविजन्स हो रहे हैं, पोस्ट रिविजन्स तो अच्छी बात है, उसको मैं रखना भी पसंद करता हूँ। मैं यहाँ पे maximum revision days at least ten डाल देता हूँ, तो यहाँ पे दस दिन पहले वाले क्लियर नहीं होंगे। मैं यहाँ पे क्या क्या डिलीट करना पसंद करता हूँ, मैं यहाँ पे स्पैम कमेंट्स, ट्रैश कमेंट्स, उसके बाद एक्सपायर्ड ट्रांजिएंट्स और ट्रांसबैक्स, पिंग्सबैक्स, ट्रैश पोर्ट्स, इन सबको मैं यहाँ पे डिलीट करना पसंद करता हूँ। बाकी ड्राफ्ट रिविजन्स तो मैं रखता हूँ। फिर यहाँ टूल बॉक्स पे भी हमें कुछ सेटिंग्स नहीं करनी है, बस यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपको सेटिंग्स को एक्सपोर्ट करना है, यही सेम सेटिंग्स आपको कहीं और पे यूज़ करनी है, तो आप लोग यहाँ पे इसको एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। सो, अब हम लोग यहाँ पे अपने स्पीड वन वाले की स्पीड को वापस देखेंगे। अब मैं एक बार इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, यहाँ पे पर्ज ऑल कर देता हूँ। तो ये speed dot K P test stores dot com है, इस पर हम लोग जाते हैं, इस पर वापस से हम लोग यहाँ पे एनालाइज करके देखते हैं इसको। सो, यहाँ पर इसका एनालाइज कंप्लीट हो गया है और ये हमारा स्कोर आ गया है नाइन्टी थ्री पे। हमारा जो पहले वाला स्कोर था वो 94 था, स्पीड डॉट टू वाला जिस पे मैंने ट्यून करके रखा था, और ट्यून करने के बाद हमारा इसका स्कोर भी 93 आ गया है। डेस्कटॉप का स्कोर भी यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग ट्यून कर सकते हो। कुछ छोटे मोटे एरर्स रहेंगे लेकिन 90 अबव स्कोर काफ़ी अच्छा होता है, बिगिनिंग के लिए तो बहुत ही अच्छा है। लोडिंग स्पीड के लिए फिर मैंने यहाँ पे स्पीड टेस्ट भी इसका करके देख लिया, दो सेकंड है, दो सेकंड अच्छा होता है एक website के लिए जो ऐसी लोडेड है जिस पे काफ़ी सारी इमेजेस है, दो सेकंड डिसेंट है। आप लोग टारगेट करें तीन सेकंड के अंदर, everything under three second is good. And यहाँ पे रिक्वेस्ट भी कम है, पेज साइज भी इसका कम हो चुका है कैशे प्लगइन यूज़ करने के बाद में। तो ये सेटिंग्स आपको मेरे Hostinger के ट्रेनिंग प्रोग्राम में मिल जाएगी, जिनको डायरेक्टली इंपोर्ट करना है वो वहाँ से जाके ले सकते हैं। अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आपको पता होने चाहिए स्पीड के बारे में, कैशे के बारे में। अगर आप लोग एक बिगनर हो, अगर आपको थोड़ा बहुत टाइम भी हो गया है, इंटरमीडिएटरी लेवल पर भी हो, तो भी आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज़, don't over think about speed. Speed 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 कर, करते रह जाते हो। स्पीड सिर्फ एक फैक्टर होता है यूज़र एक्सपीरियंस का। कंटेंट होता है, बैकलिंक्स होते हैं, गेस्ट पोस्टिंग होती है, उसके बाद लिंक इंटरनल लिंकिंग होती है, इमेजेस होती है, इन्फोग्राफिक्स होता है, वीडियोस होते हैं, बहुत सारी चीज़ें आती है आपके यूज़र एक्सपीरियंस में। तो सिर्फ स्पीड के पीछे मत भागो, speed is just one factor. पूरी ज़िंदगी स्पीड के पीछे मत बर्बाद करो, पता चला स्पीड तो आपने एक सेकंड के अंदर ले आए लेकिन आपका कंटेंट ही कचरा है, तो फिर क्या कर लोगे स्पीड का भी। स्टार्टिंग के लिए पेज स्कोर 50 अबाउट ठीक है और लोडिंग टाइम तीन सेकंड तक ठीक है। सेकंड है फिर प्लगइन्स को इंस्टॉल करना। देखो आप लोग इसके बाद ना काफ़ी सारे प्लगइन्स को इंस्टॉल करोगे, जैसे आपको फोरम के लिए प्लगइन चाहिए, आपको शेयरिंग के लिए प्लगइन चाहिए, तो जैसे जैसे आप लोग प्लगइन्स इंस्टॉल करोगे स्क्रिप्ट्स आएगी, website का लोडिंग टाइम फिर बढ़ जाएगा, जो कि ठीक है, थोड़ा बहुत लोडिंग टाइम आपका बढ़ेगा, लेकिन अगर आपको उसकी फंक्शनैलिटी की ज़रूरत है तो फिर उसे डाल दो। थर्ड है सिक्योरिटी प्लगइन का यूज़ करना। बहुत सारे लोग सिक्योरिटी प्लगइन का यूज़ नहीं करते ना। सिक्योरिटी प्लगइन आपकी website की स्पीड को थोड़ा कम कर देते हैं, लेकिन वो बहुत ज़रूरी होते हैं। तो स्पीड के चक्कर में सिक्योरिटी प्लगइन को अनइंस्टॉल मत करना। एक सेकंड भले ही ज़्यादा लग जाए, लेकिन मेक श्योर कि आपकी wordpress website की सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी हो।
सिक्योरिटी प्लगइन्स के बारे में मैं काफ़ी वीडियो बना चुका हूँ पहले, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएंगे, कैसे यूज़ करना है, कैसे ट्यून करना है, सब कुछ। थर्ड है यूजिंग डेवलपर्स। नाउ जितने भी आपको यहाँ पे बड़ी बड़ी website मिलेगी वर्डप्रेस के ऊपर, जिनका पेज स्पीड स्कोर बहुत अच्छा है, जिनका लोडिंग टाइम भी बहुत अच्छा है, वो यूजुअली यहाँ पे डेवलपर्स को हायर करते हैं अपनी website को फाइन ट्यून करने के लिए। डेवलपर्स क्या करते हैं, वो देखते हैं कि आप लोग कौन सी स्क्रिप्ट का यूज़ कर रहे हो, कौन से प्लगइन का यूज़ कर रहे हो, क्या उस प्लगइन को कट डाउन किया जा सकता है, कौन सी स्क्रिप्ट यहाँ पे सबसे ज़्यादा टाइम ले रही है, वाटरफॉल देखते हैं वो लोग, पूरा कॉन्सोल पर जाके देखते हैं, फिर किस चीज़ को हम लोग वहाँ पे H T M L C S S में कन्वर्ट कर सकते हैं, किस चीज़ को सबसे पहले लोड कर सकते हैं। ये प्लगइन्स के थ्रू तो एक जनरल सेटिंग होती है, साइट स्पेसिफिक सेटिंग जो होती है पूरा फाइन ट्यूनिंग करना वो एक डेवलपर ही करता है। तो अगर आपको एकदम परफेक्ट स्कोर चाहिए, एकदम आपकी website में आपने बहुत सारे प्लगइन्स वगैरह डाल के रखे, उसके बाद आपको परफेक्ट स्कोर चाहिए, तो फिर आपको किसी डेवलपर की रिक्वायरमेंट रहेगी। स्टार्टिंग में एकदम परफेक्ट स्कोर के पीछे मत जाओ, आप स्टार्टिंग में तो अचीव कर लोगे, लेकिन जैसे आप लोग उस पर टूल्स प्लगइन्स वगैरह डालोगे तो आपका स्कोर अगेन थोड़ा नीचे चला जाएगा। For example in my website Kripesh Advani dot com, जो मैंने अभी स्टार्ट करी है, जिसमें मैं ब्लॉग्स लिखता हूँ इसी के बारे में, रिव्यूज़ के बारे में, तो वहाँ पे अभी मैं फिलहाल पेज स्पीड स्कोर के पीछे नहीं भाग रहा हूँ। मैं बस ये मेक श्योर करता हूँ कि website मेरी तीन सेकेंड के अंदर लोड हो जाए। और फिर पेज स्पीड स्कोर के पीछे अभी मैं क्यों नहीं भाग रहा हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ, देखता रहता हूँ कौन सा प्लगइन मेरा काम कर रहा है, कौन से मुझे ऑप्ट इन डालने हैं, कहाँ पे मुझे फिक्स्ड बार रखना है, क्या मुझे शेयर के प्लगइन्स डालने हैं, शेयरिंग करानी है नहीं करानी है, कौन कौन सी एनालिटिक्स की स्क्रिप्ट्स यूज़ करनी है। तो ये सब जब ऐड करते हो तो फिर आपकी पेज स्पीड स्कोर बिगड़ेगा ही बिगड़ेगा। तो मैं अभी फ़िलहाल यहाँ पे टेस्टिंग फेज पे हूँ। जब मेरी टेस्टिंग पूरी कंप्लीट हो जाएगी कि यार ये वाला मॉडल मुझे चाहिए, ये वाला मॉडल मेरे लिए वर्क कर रहा है, उसके बाद मैं पेज स्पीड स्कोर पे ज़्यादा ध्यान दूंगा। फिलहाल किस पे, फिलहाल यूज़र एक्सपीरियंस पे, कन्वर्जन्स पे, लीड्स पे, उस पे आपको ध्यान देना है। सो एक बार मेरा मॉडल फाइनल हो गया, या तो मैं खुद बैठ के उसको फाइन ट्यून कर लूँगा या फिर मैं किसी डेवलपर को हायर कर लूँगा। सो बॉटम लाइन इज, पहले एक अच्छी होस्टिंग यूज़ करो, दूसरा एक अच्छी थीम का यूज़ करो, लाइट वेट थीम का यूज़ करो, कैशे प्लगइन का यूज़ करो, उसको ट्यून कर लो जैसे मैंने अभी आपको बताया है। और स्पीड ही स्पीड ज़िंदगी भर मत करते रहो, और भी बहुत सारी चीज़ होती है ब्लॉग में जो आपके ब्लॉग को रैंक करने में हेल्प करेगी। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, and I will see you guys in the next one. Good bye.